Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका वेलकम करती हूँ ARTI EDUCATION WORLD पर। प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो आपको नव वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएँ। बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए आपकी वर्कशीट नंबर 92 लेके आई हूँ, जो कक्षा 6 से लेके कक्षा 8 तक के बच्चों के लिए है, यानी कि क्लास 6, क्लास 7 और क्लास 8 के सभी स्टूडेंट्स को ये वर्कशीट करनी है, हमारी कॉमन वर्कशीट। ये आपकी Hindi की वर्कशीट है और इसमें आपको आपकी डेट है इस वर्कशीट की 16 जनवरी 2021, इस साल की आपकी पहली वर्कशीट मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों, अपने विद्यार्थी के नाम में आप अपना नाम लिख लीजिए, कक्षा अध्यापक के नाम में अपनी क्लास टीचर का नाम लिख लीजिए। ओके, चलिए अब करते हैं हमारी वर्कशीट। नीचे दिए गए चित्रों में दर्शाए गए कार्य को ध्यानपूर्वक देखकर हाँ या नहीं लिखकर बताइए कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं। तो बताओ, अब आप देखिए इनको और देख के बताओ कि हम ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो बच्चों ये देखिए, पहली पिक्चर में आप क्या देख पा रहे हैं, बताइए क्या देख पा रहे हैं। जो पहली पिक्चर है इसमें आप देख रहे हैं सब्जी ले रहे हैं, किसमें, पोलोथीन में ले रहे हैं। तो पोलोथीन को तो बैन है, पोलोथीन तो हमें यूज़ नहीं करनी चाहिए, तो इसमें क्या लिख लेंगे आप, नहीं। ठीक है, दोबारा से लिख देती हूँ थोड़ा सा जो आपको और क्लियर दिखे माय डियर स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आप लिखेंगे ना, हा, हा पे बड़ी की मात्रा ही, नहीं। ठीक है, हमें प्लास्टिक की थैलियों का यूज़ नहीं करना चाहिए। अब देखते हैं दूसरा क्या है। दूसरे में भी प्लास्टिक की बोतल है, प्लास्टिक की थैली है, तो ये भी हमें यूज़ नहीं करनी चाहिए, इसमें भी हम नहीं लिखेंगे क्योंकि हमें नहीं या हाँ लिखना है। अब देखिए तीसरी पिक्चर में हम क्या देख रहे हैं, हमारी यमुना नदी को कितना गंदा कर रहे हैं, इसमें कचरा फेंक के, पूजा की सामग्री डाल के, तो ये भी हमें नहीं करना चाहिए, तो इसमें भी हम क्या लिखेंगे, नहीं। ठीक है बच्चों, ये भी हमारा नहीं आ जाएगा। अब चौथा क्या है, चौथे में क्या कर रहे हैं, देखो साफ सफाई कर रहे हैं, है ना, क्या कर रहे हैं, साफ सफाई कर रहे हैं। तो हमें इसमें ऐसा ही तो करना है, हमें साफ और सुंदर रखना है अपनी दिल्ली को। तो हम इसमें क्या लिख देंगे माय डियर स्टूडेंट्स, इसमें लिख देंगे हम हाँ। ठीक है, इसमें हम हाँ लिखेंगे। ओके, चलिए अगला देखिए, अगला फिर से गंदगी फैला रहे हैं, इसमें कूड़ा कचरा डाल रहे हैं, तो हम इसमें लिख देंगे नहीं। अगला देखिए, हम दूसरे प्रकार के थैलों का यूज़ कर रहे हैं, प्लास्टिक की जगह पे हम इस तरह के, इस तरह के और इस तरह के थैलों का, यानी कि हम कागज़ के, कपड़े के, जूट के थैलों का यूज़ हमें करना चाहिए। तो इसमें हम क्या लिख देंगे my dear students, इसमें हमें लिखना है हाँ, बिल्कुल बड़ा वाला हाँ, यही तो हमें करना है। तो हम पहले जो क्वेश्चन है आपका उसमें नहीं नहीं नहीं, हाँ नहीं हाँ, ठीक है, इस तरीके से आपके आंसर आ जाएंगे। चलिए आप चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। हम्म, दूसरा क्वेश्चन क्या है? दिल्ली में जल का प्रमुख प्राकृतिक स्रोत। तो बच्चों दिल्ली में जो जल है उसका प्रमुख प्राकृतिक स्रोत क्या है? आप सब जानते हैं यमुना नदी। हमारा जल का प्राकृतिक स्रोत जो दिल्ली में है प्रमुख रूप से यमुना नदी है। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम? यमुना लिख देंगे, ठीक है। इसमें हमारी लापरवाही के कारण प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। क्या बढ़ता जा रहा है? प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, है ना। तो आप इसमें क्या लिखेंगे? प्रदूषण, ठीक है। इसमें आप प्रदूषण लिख देंगे my dear student. अगर आप पूरा लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे? जल प्रदूषण, ठीक है, जल, जल और प्रदूषण, ठीक है, जल प्रदूषण। इसमें रहने वाले जीव हैं। जीव कौन कौन से रहते हैं बताइए? पानी में आप सब जानते हैं, बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। सबसे पहले तो आपको पता है, क्योंकि बच्चों मेरे से बड़ा लिखा जाता है, आपको तो यहाँ पे जो स्पेस है यहाँ पे लिखना है, लेकिन मैं आपको यहाँ से ही लिखना शुरू कर देती हूँ आपके लिए, क्योंकि आपको दिखे। देखिए, एक तो हम सबसे पहले लिखेंगे मछली, है ना, मछली भी रहती है, सांप भी रहते हैं पानी में, आपको पता था ये बात। आप लिखिए सर्प, और क्या लिखता है, केकड़ा रहता है, मेंढक रहता है, और भी बहुत तरीके के आपके जीव रहते हैं। तो आप आदि लिख दीजिए और अपना काम चला लीजिए। चार को लिख दीजिए मछली, सर्प, केकड़ा, मेंढक और आदि। जलीय जीवों और पर्यावरण के लिए जल की प्रदूषित स्थिति है, तो कैसी है बताओ? जलीय जीवों और पर्यावरण के लिए अगर जल में प्रदूषण होगा तो स्थिति कैसी होगी? अच्छी होगी कि खराब होगी? आप खुद ही सोच के बता दो मेरे स्टूडेंट्स। तो ये तो आपको पता ही है, बेहद चिंताजनक, बेहद चिंताजनक लिख दीजिए, बेहद खराब लिख दीजिए, एक ही बात है, तो आप बेहद खराब लिख दीजिए। अगर चिंताजनक लिखना चाहें तो चिंताजनक लिख दीजिए, खराब, ठीक है, खराब, ठीक है, तो आपको लिख देना है बेहद खराब। तो ये हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन। चलिए अब चलते हैं आगे। आगे क्या दिया हुआ है my dear students? आगे दिया है दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी का नाम लिखिए और अपने परिवारजनों के साथ इस बारे में चर्चा कीजिए। तो आपको पता ही है दिल्ली की प्रमुख नदी कौन सी है, यमुना नदी। और जो भी आपके परिवार के मम्मी पापा, बड़े भाई बहन या छोटे भी, सबसे आपको मिलजुल के बात करनी है कि हम इसमें बढ़ते हुए प्रदूषण की रोकथाम के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और उन उपायों के लिखिए, उनसे आप बात कर लीजिए अच्छी तरीके से, और उसके बाद जो आप उसकी भलाई के लिए कर सकते हैं वो लिखना है। तो बच्चों आप वो पता क्या लिखेंगे, आप ये लिखेंगे।
आप इस तरीके से अपनी वर्कशीट का आंसर करेंगे। क्या करेंगे बच्चों? पानी के रास्ते और समुद्री तटों की सफाई करना, ठीक है। प्लास्टिक जैसे जो जैविक तौर पर नष्ट होने वाले पदार्थों का इस्तेमाल ना करना, जल प्रदूषण को कम करने के तरीकों पे काम करना। आप ये सारे उपाय इसमें जो आपका स्पेस है ना बच्चों, उसमें लिख सकते हैं। कौन सा स्पेस, किस स्पेस की बात कर रही हूँ, ये वाला क्वेश्चन का आंसर मैं दोबारा से दिखा दूंगी आपको, don't worry, मैं आपको दिखाती हूँ कहाँ पे लिखना है। ये जो मैंने आपको आंसर दिया है आप इसमें लिखेंगे, ठीक है। कहाँ पे लिखेंगे? यहाँ पे ये आंसर लिखेंगे जो मैंने अभी आपको दिखाया। मेरे प्यारे बच्चों, ये आंसर आप कहाँ पे लिखेंगे? जो मैंने अभी आपको शो किया था, ठीक है। तो ये हो गया आपकी वर्कशीट का तीसरा क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी, आपको मज़ा भी आया होगा पढ़ के, और आप सफाई का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे और कोरोना से बचने के लिए आप समय-समय पर, बेशक सर्दी है, सैनिटाइज या हाथों को धोते रहें। और बच्चों, अगर घर से बाहर आपको निकलना पड़ रहा है तो मास्क लगाकर ज़रूर निकलें। Thank you students.